हेलो फ्रेंड, तो आज हम बात करेंगे पियाजे थ्योरी की बात करेंगे, पियाजे cognitive theory की बात करेंगे कि पियाजे ने क्या-क्या सिद्धांत दिए थे, उनके मेन मेन क्या पॉइंट थे, और जो मेन मेन पॉइंट आपके हर एक एग्जाम में आता है, जैसे ctet हो गया आपका, uptet हो गया, या supertet की बात कर सकते हैं, एचटेट की बात कर सकते हैं। तो उसमें एक क्वेश्चन आपको जरूर आता है पियाजे थ्योरी से, पियाजे ने क्या-क्या स्टेटमेंट दिए थे, क्या-क्या, अ, मेन मेन पॉइंट क्या था उनके। तो हम बात करते हैं पियाजे cognitive theory की बात करते हैं। अगर हिंदी में बात करें पियाजे का संज्ञानात्मक सिद्धांत के बारे में बात करेंगे, राइट। तो इन्होंने कौन कौन सी थ्योरी दी थी, मेन क्वेश्चन यहाँ से आ जाता है आपका एक क्वेश्चन कि इन्होंने कौन कौन सी थ्योरी दी थी। तो फर्स्ट थ्योरी क्या थी आपकी इनकी, cognitive development theory. इन्होंने कॉग्निटिव डेवलपमेंट की बात की थी, दैट मीन्स थिंकिंग की बात की थी, माइंड से रिलेटेड जो भी बातें होंगी आपकी, राइट, उसको क्या बोलोगे आप, cognitive development theory की बात करोगे। तो इन्होंने संज्ञानात्मक सिद्धांत का, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था इन्होंने, राइट। सेकेंड क्या था, इन्होंने किसकी बात की थी, किस थ्योरी की बात की थी, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट थ्योरी की बात की थी। तो डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट थ्योरी किसने दी थी, तो उनका नाम क्या होगा आपका, पियाजे थ्योरी। <clears throat> एक्चुअली पियाजे क्या बोलते हैं, जो बच्चे का विकास होता है, बच्चे का जो डेवलपमेंट होता है उम्र के अकॉर्डिंग होता है, एज के अकॉर्डिंग होता है। इसी वजह से इन्होंने क्या किया था, एज में डिवाइड किया था। जो भी डेवलपमेंट इनके अकॉर्डिंग था, एज के अकॉर्डिंग इन्होंने डिवाइड किया। तो इस वजह से इन्होंने क्या बोला था, development is what discontinuous. Development क्या आपकी एक असतत प्रक्रिया है। वहीं वाइगोत्स्की ने क्या बोला था डेवलपमेंट के बारे में, डेवलपमेंट क्या आपका कंटिन्यूअस प्रोसेस है, राइट। तो इन्होंने किसकी बात की थी, cognitive theory की बात की थी, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट थ्योरी की बात की थी, अगर हिंदी में बात करें तो बौद्धिक विकास की बात की थी। <clears throat> कोई बात है। तो मेन इनका पॉइंट क्या था, जो बच्चे का विकास होता है क्या होता है, एज के अकॉर्डिंग होता है। ध्यान रखना, जो बच्चे का जो विकास होता है किसके अकॉर्डिंग होता है, एज के अकॉर्डिंग होता है। किसी को डाउट है? नेक्स्ट पॉइंट क्या आपका, पियाजे क्या थे, एक साइकोलॉजिस्ट थे। ये कहाँ के रहने वाले थे, स्विट्जरलैंड के रहने वाले थे। ध्यान रखना, कभी कभी क्वेश्चन आपका एक नंबर से आ सकता है। पियाजे क्या थे, एक साइकोलॉजिस्ट थे, राइट। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, इन्होंने बच्चे को सक्रिय निर्माता बोला था, राइट। इन्होंने बच्चे को क्या बोला था, एक्टिव कंस्ट्रक्टर बोला था। बच्चे क्या होते हैं आपके, एक्टिव कंस्ट्रक्टर होते हैं या बिल्डर ऑफ नॉलेज होते हैं, ध्यान रखना। नेक्स्ट पॉइंट इन्होंने क्या बोला था, बच्चे क्या होते हैं आपके, लिटिल साइंटिस्ट होते हैं। बच्चे क्या होते हैं आपके, लिटिल साइंटिस्ट होते हैं। तो कभी-कभी एक नंबर में क्वेश्चन आता है कि इन्होंने बोला था बच्चे लिटिल साइंटिस्ट, लिटिल साइंटिस्ट है, तो उनका नाम क्या आ जाएगा, पियाजे का। समझ में आया? <clears throat> तो पियाजे ने क्या बोला था, जो बच्चे का डेवलपमेंट होता है, चाइल्ड का जो डेवलपमेंट होता है एज के अकॉर्डिंग होता है। मीन्स जैसे जैसे उसकी एज बढ़ेगी उसी हिसाब से उसका क्या होगा, बच्चे का डेवलपमेंट होगा। आपने ध्यान से देखा भी होगा, बच्चा एक छोटा होता है फिर धीरे धीरे बड़ा होता है, 2 साल का, 4 साल का, 10 साल का, 12 साल का, 15 साल का बच्चा, उसी के अकॉर्डिंग क्या होती है, उस बच्चे के अंदर क्या होती है, डेवलपमेंट धीरे धीरे विकसित होती है।
ठीक, इसके बारे में मेन पॉइंट हो गया आपका पियाजे का संज्ञानात्मक सिद्धांत के बारे में हो गया, राइट। ये सारे मेन मेन पॉइंट आप नोट कर सकते हो, एनी डाउट? ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या आपका, बच्चे क्या होते हैं, बच्चे एक्टिविटी द्वारा अपने संज्ञान का निर्माण करते हैं। दैट मीन्स बच्चा कोई भी एक्टिविटी करके क्या करता है, कोई चीज़ें सीखता है। अगर कोई एक्टिविटी करेगा उसके थ्रू क्या होगा, उसका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, उसकी नॉलेज बढ़ेगी। तो बच्चे क्या करते हैं, एक्टिविटी द्वारा अपने ज्ञान का निर्माण जारी रखते हैं, इन्होंने बोला था। उसके बाद क्या बोलते हैं, पियाजे एक क्या थे, रचनावादी थे, रेडिकल कंस्ट्रक्टिव थे, राइट। ध्यान रखना, कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है, पियाजे क्या थे, एक रचनावादी थे। सुनिए, अगर हम रेडिकल की बात करें तो ये क्या होता है, ये बच्चे की इंडिपेंडेंट एक्टिविटी के द्वारा, उसकी स्वतंत्र क्रिया क्रियाओं के द्वारा ज्ञान के सृजन की बात करते हैं, ध्यान रखना। अब इसमें देखो क्या है आपका नेक्स्ट पॉइंट क्या है, पियाजे के अनुसार विकास के आपकी एक असतत प्रक्रिया है, that is your discontinuous process है। इस वजह से डिसकंटिन्यूअस है क्योंकि इन्होंने क्या, इन्होंने स्टेज में डिवाइड किया था। जो बच्चे का विकास होता है एज के अकॉर्डिंग होता है, मीन्स जीरो से दो साल के बच्चे को क्या डेवलपमेंट होगा, फिर टू टू फाइव क्या होगा, राइट। तो इन्होंने एज में डिवाइड किया था डेवलपमेंट को। बच्चे का जो विकास होता है एज में डिवाइड किया था, इस वजह से इन्होंने क्या बोला था कि जो बच्चे का डेवलपमेंट होता है कैसा होता है आपका, डिसकंटिन्यूअस होता है, उसको हिंदी में बोल सकते हो असतत। कोई डाउट है यहाँ तक? <clears throat> आई थिंक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा आपको। नेक्स्ट देखते हैं, और इन्होंने क्या बोला था, अगर पियाजे के सिद्धांत हमें ये बताता है कि बच्चा एक मानसिक संज्ञानात्मक संरचना के साथ पैदा होता है, कि बच्चे क्या होते हैं, जब भी कोई बच्चा पैदा होगा क्या होगा आपका, ऑलरेडी ये सारी चीज़ें उसके अंदर क्या होगी, इनबिल्ट होंगी। कुछ चीज़ें जो बाय बर्थ होती है बच्चे के अंदर वो हमें सिखाना नहीं पड़ता है। नेक्स्ट क्या होता है, कलेक्टिव मोनोलॉग होते हैं, सामूहिक एकलाप दिया जाता है, राइट। बच्चे क्या करते हैं, कलेक्टिव मोनोलॉग, राइट, ध्यान रखना एक साथ। नेक्स्ट क्या है आपका, पियाजे ने संज्ञानात्मक बौद्धिक विकास को फोर स्टेज में डिवाइड किया था, ध्यान रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इन्होंने कितने स्टेज में डिवाइड किया था, फोर स्टेज में डिवाइड किया था। अब देखो स्कीमा कभी कभी बार बार वर्ड आता है, स्कीमा होता क्या है, बार बार आपको एग्जाम में दिखता है स्कीमा क्या होता है। स्कीमा क्या होता है, एक आपकी मानसिक संरचना जो बच्चों में कुछ पहले से होती है। क्या होता है माइंड में क्या होती है, एक संरचना होती है, क्या होता है आपका पहले से फीडअप होता है। अगर ये माइंड की बात करें तो इसमें क्या होती है, ये किस कैटेगरी में डिवाइड होता है, हर एक बच्चे के अंदर क्या होती है वो कुछ चीज़ें पहले से होती है, उसको क्या बोलते हो आप, स्कीमा बोलते हो, जो पहले से इनबिल्ट होती है, राइट। तो उसको क्या बोलोगे आप, एक स्कीमा बोलोगे। एक मानसिक क्या होती है, एक संरचना होती है स्कीमा। उसके बाद क्या है देखो यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट क्या है, जीरो टू फिफ्टीन ईयर क्या होता है आपका मैक्सिमम डेवलपमेंट बोला, मैक्सिमम डेवलपमेंट होता है बच्चे के अंदर। इन्होंने किसने बोला था, पियाजे ने बोला था। Zero zero to fifteen year बच्चे के अंदर क्या होता है आपका मैक्सिमम डेवलपमेंट होता है।
Means zero to fifteen year क्या होता है आपका बच्चे के अंदर मैक्सिमम डेवलपमेंट होता है। <clears throat> आई थिंक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया यहाँ तक आपका। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखो यहाँ पे बोला है zero to fifteen year maximum development. इसका मतलब क्या हो गया, बच्चे के अंदर जो डेवलपमेंट होता है जीरो टू फिफ्टीन ईयर में क्या होता है आपका मैक्सिमम होता है। इसमें अंदर जो भी बच्चा होगा जीरो टू फिफ्टीन ईयर जो उसका डेवलपमेंट होगा बहुत ही ज़्यादा होगा। उसके बाद क्या होता है थोड़ा स्लो होता है, बट जीरो टू फिफ्टीन क्या होता है आपका मैक्सिमम डेवलपमेंट होता है। अब देखो यहाँ पे क्या बना आपका स्टेज बनी, वन टू थ्री फोर स्टेज बोलिए, स्टेज बनी आपका। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, इन्होंने कितने स्टेज में डिवाइड किया था, फोर स्टेज में। इस वजह से इन्होंने क्या बोला था, जो आपका डेवलपमेंट होता है क्या होता है डिसकंटिन्यूअस होता है। देखिए ग्राफ क्या आपका डिसकंटिन्यूअस है, ध्यान रखना। इस वजह से इन्होंने क्या बोला था, डेवलपमेंट क्या होता है आपका डिसकंटिन्यूअस होता है। वही आपका वाइगोत्स्की ने क्या बोला था कि जो डेवलपमेंट होता है क्या होता है आपका कंटिन्यूअस होता है, क्योंकि उन्होंने एज फैक्टर को इंक्लूड नहीं किया था बच्चे के विकास में। जो बच्चे का विकास होता है उसमें एज फैक्टर को क्या किया था इन्होंने, इंक्लूड नहीं किया था। इस वजह से वाइगोत्स्की ने क्या बोला था, जो डेवलपमेंट होता है बच्चे का कंटिन्यूअस प्रोसेस है। बट पियाजे ने क्या बोला था, जो डेवलपमेंट है आपका डिसकंटिन्यूअस प्रोसेस है, असतत प्रक्रिया है, राइट। तो this is the stage of what पियाजे, ये पियाजे की स्टेज है, राइट। इस वजह से इन्होंने क्या बोला था, so it is a discontinuous process. क्योंकि पियाजे थ्योरी क्या करती है, स्टेज में तोड़ के बात करती है, ध्यान रखना, स्टेज में डिवाइड करके बात करती है कि बच्चे का विकास जीरो से दो साल कितना होगा, फिर तीन से पाँच होगा, फिर पाँच से सात एंड सो ऑन। इस वजह से इन्होंने बोला था जो बच्चे का डेवलपमेंट होता है कैसा होता है आपका, डिसकंटिन्यूअस होता है। आई थिंक यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अब इन्होंने क्या बोला था, पियाजे ने फोर एलिमेंट की बात की थी, किसकी, फोर एलिमेंट की बात की थी, किसने, पियाजे ने बात की थी। वो फोर एलिमेंट है कौन कौन से आपके, तो फर्स्ट क्या था आपका मैचुरेशन है, राइट। इसको क्या बोलोगे हिंदी में, परिपक्वता, राइट। दैट मीन्स क्या होगा आपका, जो भी मैचुरेशन होती है बच्चे के अंदर क्या होती है, एज के अकॉर्डिंग होती है। कोई भी बच्चा एक छोटा बच्चा होगा, फिर उससे थोड़ा सा बड़ा होगा, फिर बड़ा होता है, क्या बच्चा होता है, मैच्योर होता जाता है। तो जो भी इसके अंदर मैच्योरेशन होती है किसके अकॉर्डिंग आती है, एज के अकॉर्डिंग आती है, एज के साथ होती है, ध्यान रखना। उसके बाद एक्सपीरियंस भी क्या होता है आपका, एज के अकॉर्डिंग होता है, आपका अनुभव एक्टिविटी के थ्रू क्या करता है, एक्सपीरियंस फाइंड आउट करता है। तो हमारे फोर एलिमेंट की बात करते हैं, एम ई एस सी, ये आपके कितने फोर स्टेज है, फोर एलिमेंट है, सॉरी ये फोर एलिमेंट है किसके, पियाजे के, ध्यान रखना। कभी कभी एग्जाम में आ जाता है कि कौन कौन से एलिमेंट है पियाजे के, तो इसको याद करने का तरीका क्या है, एम ई एस सी, ध्यान रखना। उसके बाद सोशल इंटरेक्शन, सामाजिक अंतरक्रिया, बच्चा क्या करता है सामाजिक अंतरक्रिया के थ्रू क्या करता है, सीखता है हर चीज़ें, राइट। उसके बाद क्या था, इक्विलिब्रेशन होता है, संतुलन की प्रक्रिया होती है, राइट।
अब देखो जो भी पियाजे का जो फोर एलिमेंट था इसमें क्या था, इन्होंने लैंग्वेज को कंसीडर नहीं किया था, ध्यान रखना। इन्होंने लैंग्वेज की बात नहीं की, इन्होंने क्या किया था इसमें लैंग्वेज को शामिल नहीं किया था फोर एलिमेंट में, ध्यान रखना। कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है जो पियाजे का फोर एलिमेंट था उसमें लैंग्वेज शामिल है कि नहीं, तो क्या होगा ऑप्शन में नहीं शामिल होगा, ध्यान रखना। तो इन्होंने फोर स्टेज की बात की थी, एम ए एस सी, ध्यान रखना, maturation, experience, social interaction and equilibration. इसको हिंदी में बात कर सकते हैं तो परिपक्वता, अनुभव, सामाजिक अंतःक्रिया और संतुलन। आई थिंक यहाँ तक कॉन्सेप्ट क्लियर है। उसके बाद क्या होगा आपका next process, this is your very very important. आपकी पियाजे थ्योरी में मेन मेन पॉइंट आपके देखो, इक्विलिब्रेशन क्या होता है आपका, एडाप्ट, एडाप्टेशन क्या होता है, एसिमिलेशन क्या होता है, एकोमोडेशन होता है। आपको ऑप्शन में बार बार चीज़ें दिखेगी, राइट। तो यहाँ अगर हम बात करें प्रोसेस ऑफ इक्विलिब्रेशन, इक्विलिब्रेशन होता क्या है एक्चुअली, संतुलन की प्रक्रिया होती क्या है, जिसे हम इक्विलिब्रेशन की बात करते हैं। तो देखिए यहाँ फर्स्ट टर्म क्या, एडाप्टेशन, राइट। एडाप्टेशन क्या होता है आपका, कोई चीज़ एडाप्ट करना, मीन्स आप जिस इन्वायरमेंट में रह रहे हो तो वहाँ पे क्या करोगे, उस चीज़ों को क्या करोगे आप, एडॉप्ट करोगे। अगर जिस छोटा सा बच्चा है जिस इन्वायरमेंट में रहेगा उस चीज़ों को क्या करेगा, एडॉप्ट करेगा। जैसे मैं जहाँ पे रहूँगा, जैसा मेरे सराउंडिंग का इन्वायरमेंट होगा उसके अकॉर्डिंग क्या होगा, मेरा डेवलपमेंट होगा। समझ में आ रहा है? तो जैसा जिस इन्वायर जैसा भी इन्वायरमेंट में बच्चा रहेगा उसके अकॉर्डिंग क्या होगा, उसका डेवलपमेंट होगा। उस चीज़ों को क्या करेगा, एडॉप्ट करेगा। मीन्स अगर अच्छी जगह रहेगा तो अच्छी चीज़ें अडॉप्ट करेगा, अगर बुरी जगह रहेगा तो बुरी चीज़ें अडॉप्ट करेगा। तो एडॉप्टेशन क्या होता है आपका, जैसे यहाँ पे लिखा है जिस जो चिल्ड्रन होता है, बच्चे होते हैं, जिस इन्वायरमेंट में रह रहा है उस चीज़ों को क्या करता है बच्चा, अडॉप्ट करेगा। तो बच्चा क्या करता है, जिस इन्वायरमेंट में रहता है, जिस जहाँ पे रहता है उस चीज़ों को क्या करता है, अडॉप्ट करता है। अगर अच्छी अच्छी जगह रहेगा, अच्छे लोगों के बीच में रहेगा बच्चा, तो बच्चे का क्या होगा, डेवलपमेंट अच्छा होगा। अगर ये बच्चा का जो इन्वायरमेंट है, सराउंडिंग है, बहुत ही बेकार है, तो क्या होगा, बच्चे का डेवलपमेंट भी इसी के अकॉर्डिंग होगा। आपने देखा होगा, वो देखा भी होगा, राइट, आस आस पड़ोस में। तो इसको क्या बोलते हो आप, एडाप्टेशन बोलते हो। हिंदी में बात करते हो उसको क्या बोलते हो, अनुकूलन बोलते हो, ठीक है। This is the part of the what, equilibration. उसके बाद इसको एडॉप्टेशन को अगेन दो पार्ट में डिवाइडेड है आपका, एसिमिलेशन एंड एकोमोडेशन। अब ये दोनों टर्म आपके बार बार एग्जाम में आते हैं। एसिमिलेशन क्या होता है, उसको हिंदी में क्या बोलते हो, आत्मसात, एंड एकोमोडेशन क्या होता है आपका, समायोजन होता है, हिंदी में बात करें तो, राइट। एसिमिलेशन क्या होता है आपकी, <clears throat> कोई भी चीज़ें क्या करते हो आप, ऐड करते हो अपने आप, अपने अंदर कोई भी चीज़ें क्या करते हो, ऐड ऑन करते हो। जैसे आपका जो प्रीवियस नॉलेज है और आज आपने कुछ नॉलेज नई चीज़ सीखी, उसको क्या किया अपने माइंड में ऐड ऑन किया आपने, तो उसको क्या बोलोगे, एसिमिलेशन। कोई नई चीज़ आपने ऐड किया अपने थॉट्स में, अपने माइंड में कोई नई चीज़ें, जब भी आप कोई चीज़ नई चीज़ें ऐड करते हो उसको क्या बोलते हो आप, एसिमिलेशन बोलते हो।
जैसे अगर इस छोटे बच्चे की बात करें तो मान लो उन्होंने अब एक छोटा बच्चा क्या है, मान लो एक बच्चा छोटा सा, राइट, उसने क्या सीखा अभी, प्लस सीखा, एडिशन सीखा है। कल क्या करेगा वो, अगर सब्ट्रैक्शन सीखेगा तो सब्ट्रैक्शन क्या चीज़ होगी, एक नई चीज़ होगी उसके लिए। तो इसको क्या बोलोगे, इन्होंने अपने माइंड में, इस बच्चे ने क्या किया, पहले एडिशन जानता था, अब क्या जान रहा है, सब्ट्रैक्शन भी जानने लगा, डिवीजन भी जानने लगा, राइट, मल्टीप्लिकेशन भी जानने लगा। तो ये सारी चीज़ें क्या कर रहा है, अपने माइंड में ऐड ऑन कर रहा है, राइट। तो उसको क्या बोलोगे, एसिमिलेशन। जब कोई भी चीज़ ऐड होने की बात हो रही है उसको क्या बोलोगे आप, एसिमिलेशन। ध्यान रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि एसिमिलेशन क्या होता है, जब कोई भी चीज़ आप ऐड करते हो अपने माइंड में, ऐड ऑन होता है, राइट, उसको क्या बोलोगे आप, एसिमिलेशन बोलोगे, आत्मसात करना, ध्यान रखना। तो जब भी एडिशन की बात होगी तो ध्यान रखना किसकी बात हो रही है, आपकी एसिमिलेशन की बात हो रही है। एकोमोडेशन क्या होता है आपका, जो भी आपका नॉलेज है, जो भी आपके माइंड में जो भी चीज़ फीडअप है, उसमें कुछ भी मॉडिफाई करते हो आप, कुछ भी चीज़ जो मॉडिफाई करो उसको क्या बोलोगे आप, एकोमोडेशन। तो जहां भी आपका मॉडिफाई आ जाएगा वर्ड तो ध्यान रखना that means we are talking about the accommodation. हम किसकी बात कर रहे हैं, एकोमोडेशन की बात कर रहे हैं, समायोजन की बात कर रहे हैं। जैसे आपके नॉलेज में कुछ भी, आपने कुछ भी सीखा, आपने क्या किया, उसमें कुछ मॉडिफाई किया, तो उसको क्या बोलोगे आप, एकोमोडेशन बोलोगे। <clears throat> समझ में आ रहा है? जैसे आप कोई भी चीज़ न्यूमेरिकल करो, राइट, उसमें क्या किया आपने, कुछ इस थ्योरी को कुछ चेंज कर दिया, दैट मीन्स क्या किया आपने, उसमें कुछ मॉडिफाई किया, तो उसको क्या बोलोगे आप, टेक्निकली क्या बोलोगे आप, टेक्निकली क्या बोलोगे आप, एकोमोडेशन बोलोगे उसको। तो जहां भी वर्ड आपका एकोमोडेशन आएगा तो that means we are talking about the modification. Any doubt? Means हम क्या करेंगे, उसको मॉडिफाई जहां भी दिखेगा आपको ऑप्शन में, that means we are talking about the accommodation. किसी को डाउट है? Assimilation and accommodation. Assimilation means add on and accommodation means modify. कोई भी चीज़ नई थी उसमें कुछ भी मॉडिफाई आपने किया, उसको क्या बोलोगे आप, मॉडिफिकेशन, सॉरी एकोमोडेशन, समायोजन बोलोगे आप हिंदी में, ठीक। उसके बाद देखो इक्विलिब्रेशन का अगेन इस सेकंड पार्ट में डिवाइड किया गया था आपका ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है आपका, संगठन बोल सकते हो, राइट। ऑर्गेनाइजेशन एक सिंपल सी प्रक्रिया है कि जो भी आपके ब्रेन में स्कीमा में है, देखो स्कीमा क्या होता है आपका, एक मानसिक संरचना होती है जो आदमी चाहे जो बच्चे में क्या होती है, पहले से इनबिल्ट होती है, एक मानसिक संरचना जो माइंड में क्या होती है, ऑलरेडी फिटअप होती है। उसको कितने अच्छे से कैटेगरी को विभाजित करके रखा गया। दैट मीन्स क्या हो रहा है, जो भी आपकी ब्रेन में कोई भी चीज़ें है उसको आपने कितने वेल ऑर्गेनाइज से कलेक्ट करके आपने रखा माइंड में। अगर आपको माइंड में बात करें तो जो भी इंफॉर्मेशन आपके माइंड में स्टोर है उसको आपने कितने कैटेगरी से, कितने वेल डिफाइंड मैनर, मैनर से आपने उसको माइंड में फिटअप किया, उसको क्या बोलोगे आप, ऑर्गेनाइजेशन बोलोगे। जैसे आपके माइंड में कुछ ना कुछ चीज़ होगी तो उसको आपने किस वेल, अ, तरीके से आपने उसको माइंड में रखा है तो उसको क्या बोलोगे आप, ऑर्गेनाइजेशन बोलोगे, ध्यान रखना।
एनी एनी डाउट? तो ये सारे टर्म आपके आई थिंक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। एडॉप्टेशन क्या होता है, जिस इन्वायरमेंट में रहोगे उस चीज़ों को क्या करोगे आप, एडॉप्ट करोगे। बच्चा जिस इन्वायरमेंट में रहेगा उस चीज़ों को क्या करेगा, अडॉप्ट करेगा। एसिमिलेशन की बात करते हैं, जहाँ भी एड ऑन की बात करेंगे उसको बोलोगे एसिमिलेशन। एकोमोडेशन होता है that means we are talking about the modification, कि मॉडिफिकेशन जहाँ भी आएगा that means we are talking about the accommodation. Organisation क्या होता है कि एक माइंड में क्या होती है, एक सिंपल सी संरचना होती है, स्कीमा होती है कि जो भी चीज़ें होती है वेल कैटेगराइज तरीके से क्या होती है आपकी इंफॉर्मेशन क्या होती है माइंड में आपकी स्टोर होती है, उसको क्या बोलोगे आप, ऑर्गेनाइजेशन बोलोगे। आई थिंक यहाँ तक क्लियर होगा कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट देखते हैं पॉइंट, ठीक, सेम चीज़ है, अनुकूलन की प्रक्रिया, प्रोसेस ऑफ एडॉप्टेशन। अब एडॉप्टेशन को यहाँ पे डिटेल में देखते हैं, एडॉप्टेशन क्या होता है आपका। तो फर्स्ट देखो स्टेज के एसिमिलेशन। एसिमिलेशन में मैंने अभी बताया क्या मीन्स, मीन्स आप कोई भी चीज़ जब भी ऐड करते हो दैट मीन्स क्या बोल रहे हो आप, एसिमिलेशन बोल रहे हो, ठीक, आत्मसात करना उसको बोलते हो जोड़ना। कोई भी चीज़, एक बच्चा है, आपने क्या किया, कोई चीज़ ऐड किया अपने माइंड में, कोई नई चीज़ इन्फॉर्मेशन है उसको क्या किया उसने, कैप्चर किया, ऐड किया, राइट। फिर क्या किया उसने, उसके माइंड में क्या आ जाएगा, इक्विलिब्रेशन आ जाएगा, अच्छा हमने ये चीज़ें सीख ली, ठीक है। बट नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है आपका, यहाँ पे क्या हो गया, आपने जो भी चीज़ बच्चे ने ऐड की उसको क्या किया, इक्विलिब्रेशन किया, दैट मीन्स संतुलन लेके आया माइंड में कि हाँ मैंने वो चीज़ें सीख ली। जैसे उसने क्या बोला था कि मैंने डिवीजन सीखा था, सॉरी मल्टीप्लिकेशन सीखा, फिर उसके बाद क्या सीखा, डिवीजन। उसके माइंड में क्या हो गया, स्टोर हो गया, संतुलन बन गया माइंड में। अब क्या हो गया, एक नई सिचुएशन आई बच्चे के सामने, कौन सा सिंबल आ गया आपका, जैसे बच्चे के सामने क्या आ सकता है आपका, मान लो मैंने बोला सब्ट्रैक्शन आ गया, यहाँ तक क्या जानता था बच्चा, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन। अब बच्चे के सामने क्या आ गया, सब्ट्रैक्शन आ गया, तो क्या हो गया, एक नई सिचुएशन आ गई, यार ये सिंबल है क्या एक्चुअली। तो बच्चे क्या करेगा, कंफ्यूज हो जाएगा, राइट। बच्चा क्या करेगा, एक नई सिचुएशन को क्रिएट करेगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बच्चे के माइंड में क्या हो जाएगा, डिसइक्विलिब्रियम हो जाएगा, कि मीन्स समायोजन क्या होगा यहाँ पे, डिसइक्विलिब्रेशन हो जाएगा, कि जो भी चीज़ें सिंबल है, क्योंकि उसके माइंड में क्या होगी, एडजस्ट नहीं हो पाएंगे, क्योंकि नया सिंबल आ गया, क्योंकि बच्चे इसके बारे में नहीं पता है, तो क्या बोलोगे आप, डिसइक्विलिब्रियम आ गया, दैट मीन्स ये क्या है, this is the symbol of disequilibration, means equal नहीं है, राइट। तो क्या करेगा बच्चा फिर अगेन उस चीज़ों को क्या करेगा, एसिमुलेट करेगा पहले माइंड में, जो नई चीज आई नेगेटिव, पहले क्या करेगा उसको एसिमुलेट करेगा, एसिमुलेट करेगा दैट मीन्स एड ऑन करेगा माइंड में, उसके बाद क्या करेगा माइंड में फिर इक्विलिब्रेशन आएगा, फिर ऐसे प्रोसेस चलता जाएगा, जो भी चीज़ें आप कोई चीज़ नई सिचुएशन आएगी उसको क्या करोगे, अडॉप्ट करेंगे, फिर उसके बाद ये प्रोसेस अगेन एंड अगेन चलता जाएगा आपको, समझ में आ रहा है। This is the assimilation, equilibration, new situation, disequilibration. कोई डाउट है किसी को? ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। देखो यहाँ पे एक टर्म में एक लाइन में बोले, अगर एसिमिलेशन की बात करते हैं, अगर एक लाइन में हम बात करें एसिमिलेशन होता क्या आपका, तो इन्फॉर्मेशन को एग्जिस्टिंग स्कीमा में ऐड करना, इसको बोलते हो एसिमिलेशन। जो भी चीज़ें नई चीज़ें आ रही है आपके माइंड में उसको क्या किया आपने, एड ऑन किया, उसको क्या बोलो, जहाँ भी एड ऑन की बात होगी तो क्या होगा आपका टर्म, एसिमिलेशन, आत्मसात करना।
अगर हम एकोमोडेशन की बात करें, समायोजन की बात करें, तो वहाँ पे किस चीज़ की बात करोगे आप? मॉडिफिकेशन की, राइट, मॉडिफिकेशन की। तो अपने इंफॉर्मेशन में adjust, manipulate, modify, that means ये तीनों टर्म देखिए तो उसको क्या बोलोगे आप? एकोमोडेशन बोलोगे, ध्यान रखना। This is the very very important point, right. So this is the all about the Piaget theory. ये सारे पॉइंट किसके बारे में थे? पियाजे के बारे में थे, राइट। तो सो थैंक यू।